ये बताने से पहले गाइस, पहले मैं सब्जेक्ट के बारे में कुछ चीज़ें क्लियर कर देना चाहता हूँ। अगर मैंने बार बार बोला है कि अगर मुंबई एंड पुणे अगर इनके सभी चीज़ें कंप्लीट हो गई तो बाकी यूनिवर्सिटी के जो टॉपिक्स अगर देखोगे ना इन्हीं से मिलता जुलता है। आप सभी अगर देखोगे तो हम जो वीडियोस बना रहे हैं वो टॉपिक्स को ले लेके वीडियोस बना रहे हैं, तो आपको थोड़ा बहुत इतना हार्ड वर्क तो करना पड़ेगा। टॉपिक सर्च करो Pradeep Giri Academy डाल के, आपको सभी चीज़ें मिलती जाएगी। आपको बताना चाहूँगा कि अगर मैं बात करूँ तो कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया, देन मैट्राइसेस हो गया, पार्शियल डेरिवेटिव्स हो गया, फिर वहाँ भी दूसरा मॉड्यूल चल रहा है मैकेनिक्स का, वो भी कंप्लीट हो जाएगा, रिकॉर्ड हो चुका है, कंप्लीट हो जाएगा। तो और इस तरह से तीन चैप्टर और चौथा चैप्टर ऑलरेडी हमारे पास हमने रिकॉर्डेड है। तो एम वन के चार चैप्टर छः में से मॉड्यूल, छः में से चार मॉड्यूल हो चुके हैं। अब पुणे के जो जो टॉपिक हमने उस समय नहीं करवाया था, पुणे के वो टॉपिक हम करवाना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जैसे ही ये चौथा चैप्टर जो हमने बोला कि वो आपको आके ख़त्म होगा, वैसे ही पुणे के, पुणे के जो चैप्टर आपके जो जो टॉपिक हमने नहीं करवाया था, मैट्राइसेस में जो टॉपिक नहीं करवाए थे, जो एक्स्ट्रा टॉपिक है वो भी हम करवाना स्टार्ट करेंगे। बट गाइस मैं आप सभी के यही, यही रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीज़ जितना हो सके उतना सपोर्ट दिखाओ, क्योंकि कहीं ना कहीं हम डिमोटिवेट ना हो जाए। अगर डिमोटिवेट हो गए सो गाइस कहीं अगर कोई चीज़ें बंद होती है तो उसमें रीज़न आप सभी का ही होता है गाइस, क्योंकि अगर हमारे अंदर भी एनर्जी मोटिवेशन आपके कमेंट एंड ये चीज़ों को देख के आता है। तो प्लीज़ गाइस जितना हो सके उतना ज़्यादा सपोर्ट दिखाओ, जिससे हम बहुत सारी चीज़ें कर पाए। आप सभी देख रहे हैं हम लोग इतना कंटिन्यू हार्डवर्क कर रहे हैं आप ही सभी के लिए, बट आपका सपोर्ट नहीं मिला तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें डिमोटिवेट जैसा फील होता है गाइस। सो अगर मैं आपको बताऊँ कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि जो बस SEMESTER में, SEMESTER में क्लियर होना चाहते हैं, उनको बस, क्योंकि उन्होंने एडमिशन तो ले लिया पर उनको पास होने का टेंशन है कि सर कहीं पास होऊंगा कि नहीं होगा, क्योंकि इतना लोगों ने फैला के रखा है ना कि फर्स्ट मेरा फर्स्ट ईयर ऐसा है, फर्स्ट SEMESTER ऐसा है, सेकेंड SEMESTER ऐसा है, तो सर क्या किया जाए, कोई टेंशन आप ख़त्म तो करो। सो गाइस देखो, सबसे पहले मैंने बार बार यही चीज़ बोला है कि आपको यूनिट टेस्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि यूनिट टेस्ट का एवरेज निकाल के आपके फाइनल जो SEMESTER जो एग्जाम होगा, जो रिजल्ट बनेगा उसमें ऐड किया जाता है। देखो आप टेंथ एंड ट्वेल्थ में, टेंथ एंड ट्वेल्थ में अगर यूनिट टेस्ट इतना अच्छे से भी नहीं देते थे, फिर भी आप सभी को पता है कि आपको जो इंटरनल मार्क्स थे वो मिल जाते थे। बट गाइस इसमें नहीं, इसमें उनके मार्क्स को जो मार्क्स होता है उस एक्चुअल मार्क्स का एवरेज निकाल के भेजना पड़ता है, तो वो आपको यूनिट टेस्ट पे ध्यान देना पड़ेगा। यूनिट टेस्ट के क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे, जो आपको असाइनमेंट मिलेगा, असाइनमेंट ऑन टाइम सबमिट करना है। अगर ऑन टाइम आपने सबमिट किया ना तो टीचर के सामने आपका इमेज भाई अच्छा खासा बनता जाएगा और उसी असाइनमेंट के अंदर आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो आपके यूनिट टेस्ट में आएगा। ओके, और मुंबई यूनिवर्सिटी वाले बच्चों तो आप बहुत अच्छी तरीके से ये यूनिट टेस्ट पे फोकस करो। यूनिट टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूनिट टेस्ट आपका आप सभी को पता है कि वन मंथ के अंदर ही आपका स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको ये करना चाहिए। इसके बाद मैं बताऊं कि टर्म वर्क, टर्म वर्क का मार्क्स वो आपके हाथ में है, टर्म वर्क का मार्क्स आपके हाथ में। अटेंडेंस अगर आप पूरी तरह से रखते हो ना, कि बहुत सारे बच्चों को ग्रेजुएशन में जाने के बाद ना ये लेक्चर अटेंड करने का मन नहीं करता, स्टार्टिंग में करते पर बाद में ये कौन करेगा कौन करेगा, भाई मुझे पता है बहुत सारे टीचर्स का कुछ भी सब ऊपर से जाता है, कुछ समझ में नहीं आता, पर फिर भी रखो क्योंकि उसका प्रॉफिट क्या होता है पता है, अगर अटेंडेंस आपका बहुत अच्छा खासा है तो उसके थ्रू भी आपको मार्क्स मिलता है। तो अटेंडेंस के मार्क्स हो गए, यूनिट टेस्ट के, यूनिट टेस्ट में अगर आपने अच्छा स्कोर कर दिया तो उसका मार्क्स हो गया, देन इसका टर्म वर्क का मार्क्स वो तो मिल जाता है अच्छा खासा। तो इसी से एक बंदा पास होने की, पास होने की दहलीज तक पहुंच चुका रहता है। अगर उसको और अच्छा खासा स्कोर करना है तो प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन पेपर कर लो यार, ओके, दो तीन साल, दो तीन SEMESTER का कर लिया ना, पीछे दो तीन SEMESTER बोल रहा, पिछले दो तीन साल का कर लिया ना, तो बस खत्म खत्म हो गया भाई। अच्छे से, अच्छे से, बहुत अच्छे से पास हो जाओगे अच्छे तरीके से। तो भाई सिंपल सी बात है, अगर आप इस जंग में कूदे हो तो लड़ना होगा ही, अगर नहीं लड़ोगे तो भाई पता ही आपको क्या हो जाएगा। इसे लड़ना है और बहुत अच्छी तरीके से लड़ना है। इससे क्या होगा कि आप आराम से जीत जाओगे और अच्छा खासा स्कोर भी करोगे। सो गाइज, जो जो चीज़ें मैंने बताई इसको फोकस करना है। अगर अभी से फोकस करोगे तो अच्छा स्कोर करोगे। और इवन इस पे, इसी चैनल पे बहुत सारी चीज़ें आ रही है, अगर जो अच्छे से फोकस करेगा उसको तो बहुत सारी चीज़ें हो चुकी है। यूनिट यूनिट टेस्ट के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हमने खत्म करवा दी है। और गाइस अगर और भी आपके कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ क्वेश्चन आप कमेंट में करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much guys and जय हिंद दोस्तों।